Best phone brand, worst phone brand है कौन से पूरी दुनिया के अंदर? देखो, अक्सर हम जब भी ग्लोबल Smartphone Ranking की बात करते हैं ना, तो टॉप फाइव वगैरह के अंदर बात करते हैं, लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं आपको टॉप टेन कंपनीज के बारे में बताने वाला हूं कि कौन सी कंपनीज की पोजीशन कैसी है, कौन अच्छा कर रही है, कौन खराब कर रही है। और सच बताऊं, लिस्ट बहुत ही ज्यादा सरप्राइजिंग है। और ऑब्वियसली नंबर वन पोजीशन अगर आप सोच कर बैठे तो वो आपको पता ही होगा कि वो यहाँ पे ऑब्वियसली Samsung है। ट्वेंटी वन परसेंट का market share और लगभग टू सिक्सटी मिलियन फोन टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में उन्होंने शिप करे थे, जो कि काफी बड़ा नंबर है। लेकिन बात की जाए तो यहाँ पे Samsung इस बार पूरी कोशिश कर रहा है फाइव जी के अंदर आने के लिए, यानी कि Samsung अपने फोर जी लाइनअप को डिसकंटिन्यू कर रहा है और फाइव जी पे ही ज्यादा फोकस कर रहा है, कम फोन्स उतारेगा और हर एक सेगमेंट में जहां पहले आपको मल्टीपल Samsung के फोन्स देखने को मिलते थे ना, वो सब खत्म करेगा और सिर्फ लिमिटेड फोन्स ही देखने को मिलेगा। लेकिन वही बात करें Samsung आखिर इतना सक्सेसफुल क्यों है? देखो, सबसे पहली बात, Samsung के फोन के अंदर देखा तो लोगों को एक ट्रस्ट देखने को मिलता है कि Samsung का फोन लेंगे तो दो चार चीजें तो अच्छी मिलेंगी, एक अच्छा डिस्प्ले मिल जाएगा, अच्छा कैमरा मिल जाएगा, बैटरी लाइफ ठीक ठाक मिल जाएगी। इसके साथ ही सॉफ्टवेयर का एक्सपीरियंस सबसे अच्छा दे रहा है वन यूआई के साथ और अपडेट जल्दी प्रोवाइड कर रहा है। इवन रिसेंटली जो प्रीमियम फोन्स लॉन्च कर रहे हैं जैसे एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा, वो भी मार्केट में काफी अच्छा रिस्पॉन्स रहा। सरप्राइजिंगली एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा इस बार अच्छा बिका है, एस ट्वेंटी थ्री अच्छा बिका है, एस ट्वेंटी थ्री प्लस उतना अच्छा नहीं बिका। अब देखने की जो फ्लिप और फोल्ड निकालते हैं उनकी सेल्स वगैरह यहाँ पर कैसी रहती है। तो खैर ये है Samsung की कहानी। लेकिन नंबर टू पर एक ऐसी कंपनी जो काफी इंटरेस्टिंग है वो है Apple. Apple का जो market share है globally वो है एटीन परसेंट और लगभग टू ट्वेंटी फोर मिलियन फोन्स को यहाँ बेचता है। लेकिन क्या आप लोगों को मालूम है कि Apple ने पिछले साल जो सबसे ज्यादा फोन बेचे वो कौन से थे? यानी कि वो था उसका आईफोन थर्टीन। कई लोगों को लगता है कि आईफोन थर्टीन फ्लिपकार्ट की सेल में बिका। डेफिनेटली इंडिया के अंदर तो आईफोन थर्टीन पिछले साल काफी सारे लोगों ने लिया, लेकिन कई लोगों को लगता है कि Apple ने उसका रेट कम किया था। एग्जैक्टली में हुआ क्या था कि फ्लिपकार्ट ने आईफोन थर्टीन का रेट कम करके फिफ्टी थाउजेंड में उसे बेचा था। अब लोग ये सोच के बैठे कि आईफोन फोर्टीन भी फिफ्टी थाउजेंड का होगा, तो देखो उस बात की कोई गारंटी नहीं है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। लेकिन डेफिनेटली जब ऐसा कोई प्राइस ड्रॉप आता है ना किसी भी पुराने आईफोन के ऊपर, तो लोग उसके ऊपर थोड़ा जाना पसंद भी करते हैं। इसके साथ ही आईफोन फोर्टीन की सीरीज भी मार्केट में सही चली, खास तौर पे आईफोन फोर्टीन प्रो का डायनेमिक आइलैंड जो कि गिमिक के रूप में साबित हुआ, लेकिन उस गिमिक के चक्कर में Apple ने अपने आईफोन फोर्टीन प्रो को काफी अच्छा बेचा। इवन आईफोन फोर्टीन प्लस से उम्मीदें थी तो वो उतना नहीं चला, रेगुलर आईफोन फोर्टीन बिका। क्योंकि Apple के साथ एक बात बताऊं क्या है, वो ये कि Apple अपने इकोसिस्टम में बांध लेता है और जब कोई आदमी Apple लेता है तो वो आईफोन पर ही आमतौर पर अपग्रेड करता है। मतलब कि अगर किसी ने OnePlus लिया तो OnePlus वाला Samsung के ऊपर भी अपग्रेड कर सकता है, OnePlus का भी अगला फोन ले सकता है, Apple के ऊपर भी जा सकता है। लेकिन जब Apple वाला अपग्रेड करेगा ना तो नाइंटी परसेंट चांसेस होते हैं कि वो एक आईफोन पे अपग्रेड करे। इसलिए Apple यहाँ पे सेकंड पोजीशन यहाँ पे अचीव कर ली है। लेकिन लिस्ट के अंदर देखा तो थर्ड पोजीशन पे जो कंपनी वो काफी सरप्राइजिंग है और वो है Xiaomi। अब Xiaomi की कहानी पिछले कुछ सालों में बहुत बदली।
दो साल पहले Xiaomi के फोन्स लोग पसंद करते थे और हर दूसरा Xiaomi का फोन एक बेस्ट सेलर कैटेगरी में आ जाता था, लेकिन पिछले एक डेढ़ साल से Xiaomi कहानी उतनी खास नहीं है। मतलब मैं एक राज की बात बताता हूं, इंडिया में 2022 का जो best selling under twenty thousand rupees का फोन है वो कोई Redmi Note phone नहीं है, वो OnePlus का Nord CE 2 Lite बन गया था। Redmi Note series का प्राइस इंक्रीज होने के बाद उसे भी थोड़ा सा नेगेटिव क्रिटिसिज्म मिला और देखा जाए तो उतने अच्छे तरीके से सेल्स ट्रांसलेट नहीं हो पाई। इसके साथ ही Xiaomi के बारे में आप लोगों को पता है कि कैसे यहाँ पे मदरबोर्ड के इश्यूज, कैमरा डेड के इश्यूज आ रहे थे। और हाँ, जब मैं Xiaomi के बारे में बात करता हूँ ना तो मैं Mi, Xiaomi, Redmi, Poco सबको मिला के बात करता हूँ। और देखा जाए तो जो रिसेंटली जो इश्यूज आए, जो ट्रस्ट लूज हुआ, वो कहीं ना कहीं इफेक्ट पड़ा। हालांकि Xiaomi थर्ड पोजीशन यहाँ पे क्यों मेंटेन कर पाया ये भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे Xiaomi का market share है 12% का और 152 मिलियन फोन बेचे। हालांकि मेजोरिटी फोन जो बेचे वो चाइना के अंदर बेचे हैं और काफी सारे फोन्स यूरोपियन मार्केट के अंदर बेचे। यूरोपियन मार्केट के अंदर जो फोन्स निकाल रहे वो थोड़े प्रीमियम फोन्स निकाले, क्वालिटी अच्छी मिल रही है, जिस कारण से वहां के लोगों को इतनी दिक्कतें नहीं आई। और देखा जाए तो जो यूरोप के अंदर जो huawei वाला क्राउड था, जो पहले सिर्फ huawei के फोन्स लेता था, अब उसे Xiaomi अपने ऊपर कन्वर्ट कर रही। इवन Xiaomi इस साल लाइका को भी लेकर आई है 13 प्रो के अंदर, ताकि कहीं ना कहीं उस वाले क्राउड को यहाँ पर अट्रैक्ट कर सके। लेकिन ओवरऑल बात है कि इंडिया में बहुत तेजी से उन्होंने market share तेजी से लूज किया। यहां तक की बात करें तो कुछ साल पहले तक 2017 तक ये 15% का market share था, अब ये गिर के 12% हो गया, लेकिन फिर भी थर्ड पोजीशन उन्होंने मेंटेन। पिछला साल इनके लिए इतना खास रहा भी नहीं था, काफी ज्यादा लॉसेज हुए, सेल्स में भी डिक्लाइन हुआ और market share भी लूज किया। जहां पहले Xiaomi बजट फोन्स के नाम पे किंग हुआ करता था, अब वो चीज वो धीरे धीरे लूज कर रहा है। अब देखना क्या फ्यूचर में वो थर्ड पोजीशन पे ही बना रहता है या फिर और नीचे खिसकता है, ये एक देखने वाली बात है। लेकिन फोर्थ पोजीशन भी काफी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि यहां से बीबी के ग्रुप शुरू हो जाता है और यहाँ पे जो बीबी के ग्रुप की कंपनीज है वो है OPPO, जिसके अंदर OnePlus इंक्लूडेड है। देखो अगर मैं OPPO OnePlus को कंबाइन करके देखूं ना तो यहाँ पे दोनों का मिला के market share लगभग 10% है और 118 मिलियन फोन्स यहाँ पे शिप करें। लेकिन एक बात बताऊं यहाँ पे OPPO ग्रुप के बारे में, देखो OPPO ग्रुप के अंदर OnePlus और OPPO कंबाइंड होते हैं और OnePlus देखा जाए तो Nord सीरीज के कारण वो काफी ज्यादा हिट चल रहा है, OPPO की Reno सीरीज चल रही है और इंडिया में ऑफलाइन के अंदर OPPO थोड़ा बहुत यहाँ पे उसे पुश मिल रहा है। हालांकि OPPO OnePlus की रीच का एक one of the biggest factor ये भी कि OPPO OnePlus काफी ज्यादा कंट्रीज में अवेलेबल है। इवन OnePlus का फोन यूएसए के अंदर भी मिलता है और स्पेशली यूरोपियन मार्केट के अंदर भी ये लोग अपने प्रीमियम फोन्स को पुश कर पा रहे हैं। इसके साथ ही चाइनीज मार्केट के अंदर फाइंड सीरीज को भी पुश कर रहे हैं, जिस कारण से उन्होंने market share यहाँ पे गेन कर लिया। खैर अगर OPPO और OnePlus कंबाइंड नहीं होते तो शायद फोर्थ पोजीशन का भी ले नहीं पाते। और यहाँ पे देखा तो फिफ्थ पोजीशन भी आती है Vivo की, और Vivo में भी मैं बताना चाहूँ कि यहाँ पे Vivo और IQOO कंबाइंड है। 99 मिलियन फोन्स को यहाँ पे शिप किया 2022 में और लगभग 8% का market share इन्होंने यहाँ पर लिया था। देखा जाए तो Vivo के फोन्स यहाँ पे थोड़े से कैमरा सेंट्रिक होते हैं और ऑलराउंडर फोन बनाने की कोशिश करता है Vivo, जबकि IQOO के बारे में बात करें तो वो गेमिंग सेंट्रिक बनाने की कोशिश करता है जहां पे प्रोसेसर पे फोकस होता है। ये दो मेजर डिफरेंस है दोनों फोन्स के अंदर। लेकिन बात करें Vivo की Y सीरीज, वो ऑफलाइन में इंडिया में काफी चलती है। V सीरीज और X सीरीज के फोन से जो एक्चुअली में थोड़े अच्छे फोन्स होते हैं वो यहाँ पे मार्केट में सही चलते हैं। इसके साथ ही Vivo के फोन्स इंडिया में भी अच्छे बिक रहे हैं, प्लस इंडिया के बाहर कुछ कंट्रीज में बिक रहे हैं। हालांकि Vivo की प्रेजेंस उतनी नहीं है जितनी Xiaomi की देखने को मिलती है, OPPO की देखने को मिलती है, इसलिए लिस्ट में थोड़ा सा पीछे। लेकिन अगर ये ग्लोबल लेवल पे और एक्सपेंड करे और दूसरी कंट्रीज में मिले तो डेफिनेटली OPPO और Xiaomi का market share भी खा सकता है। और ये चीज है ना हमने इंडिया में देखना शुरू कर ही दिया। और इसके बाद बात करें तो सिक्स्थ पोजीशन है Realme की। अब Realme की कहानी काफी अलग है। 2018 में शुरू हुआ था, one of the fastest growing brand था और पूरी दुनिया में बहुत तेजी से एक्सपेंड किया इन्होंने। हालांकि इस समय यह है कि Realme के कुछ फोन ही यहाँ पे चलते, सभी फोन नहीं। Realme का 10 Pro Plus सच में यहाँ पे काफी बड़ा हिट यहाँ पे साबित हो गया था। हालांकि Realme को यहाँ पे लगा था कि उनका Realme 10 Pro चलेगा, लेकिन वो नहीं चला, उसकी जगह Pro Plus यहाँ पे चल गया क्योंकि उसके अंदर कर्व एमोलेड स्क्रीन था। और अब Realme सोच रही कि कैसे कर्व एमोलेड स्क्रीन को और कम प्राइस सेगमेंट के अंदर लाया जाए। Realme को यहाँ पे जो सक्सेस मिली ना इंडिया में, वो मिली पंद्रह हजार रुपए के नीचे। देखो दस से पंद्रह हजार रुपए में जो सी सीरीज, नार्जो सीरीज के फोन आते हैं वो Realme के यहाँ पे बिकते हैं। इंडिया में GT सीरीज इनकी नहीं चली, वो बहुत बड़ा डिजास्टर यहाँ पे साबित हुई। और अभी Realme यहाँ पे सोच रहा है कि GT3 को कब लाया जाए, कैसे लाया जाए। यहाँ पे यूरोपियन मार्केट में यहाँ पे उल्टा खेल है क्योंकि वहां पे उनकी GT सीरीज चल गई, GT3 को वो लेके ले आए और वहां पे वो महंगे और प्रीमियम फोन्स पे थोड़ा ज्यादा फोकस कर रहे हैं क्योंकि डेफिनेटली वहां पे इस टाइप की टेक्नोलॉजी को लोग वहां पे थोड़ा पसंद कर रहे हैं। तो यार ये एक चीज है इधर Realme के साथ। ऊपर से बात किया तो Realme ने बहुत ज्यादा एक्सपेंड किया पिछले कुछ समय में, लेकिन इंडिया में भी market share यहाँ पे लूज किया और इसीलिए देखा जाए तो यहाँ पे सिक्स्थ पोजीशन पर यहाँ पे Realme आ चुकी है। इसके साथ ही सेवंथ पोजीशन के बारे में बात करें तो वो है मोटोरोला। देखो मोटोरोला के बारे में बात बता देना चाहता हूँ, मोटोरोला आज के समय में एक्चुअली में lenovo है और बात की जाए तो मोटोरोला कुछ फोन्स यहाँ पे ठीक बना रहा था, इंडिया में भी उसके फोन्स यहाँ पे चल रहे थे। जी सीरीज के फोन आते हैं, ई सीरीज के बजट फोन आते हैं, ऊपर से इनकी फ्लैगशिप एच सीरीज भी आती है। पूरा प्रोडक्ट पोर्टफोलियो काफी ज्यादा डाइवर्स है, लेकिन फिर भी मार्केट के अंदर एक बड़ा market share ये लोग गेन नहीं कर पा रहा है। हालांकि प्रॉब्लम पता है क्या है, इनके फोन्स के डिजाइन काफी ज्यादा मोनोटोनस होते हैं, कुछ लोगों को अपडेट्स के अंदर भी दिक्कत आई है। हाल ही में इनके फोन्स के अंदर कुछ ब्लोटवेयर और ग्लैंस जैसी चीजें देखने को मिली है, जिससे लोगों को जो पहले प्योर और क्लीन एक्सपीरियंस मिल रहा था ना, वो अब उतना देखने को नहीं मिल रहा। और यही एक चीज है यहाँ पे शिपमेंट की। यहाँ पे लगभग 35 मिलियन फोन इन्होंने शिप करे और लगभग 3% का market share इन्होंने गेन कर रखा है। देखा जाए तो थोड़ा कम रहता क्योंकि कंपटीशन में जो फोन है वो काफी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन मोटोरोला की यहाँ पे सेवंथ पोजीशन बन के बैठी हुई। हालांकि इसके जो फोन है वो इंडिया में चलते, कुछ फोन बाहर चलते, इवन चाइना के अंदर भी कुछ फोन यहाँ पे इनके चल जाते हैं, लेकिन अभी भी इन्हें वो सक्सेस नहीं मिली जो एक जमाने में मोटोरोला डिजर्व करता था। और इसके बाद बारी आती ऑब्वियसली huawei की। अब देखो huawei देखा तो एक जमाने में बहुत पॉपुलर थी, फिर 2019 में एक बैन लगा और उस बैन के बाद huawei की कहानी काफी नीचे चली गई। हालांकि huawei ने बीच में कमबैक किया, अपना हार्मनी ओएस निकाला, फोन के कैमरा को बेटर किया, नई टेक्नोलॉजी को लेके आ रहे हैं और काफी ज्यादा आर एंड डी और इनोवेशन कर रहे हैं। लेकिन जो huawei है ना वो बस अब लिमिट हो गया चाइनीज मार्केट के अंदर। अगर मैं नंबर्स की बात करूं तो इनके पास सिर्फ टू का market share है और लगभग 30 से 35 मिलियन ये लोग फोन्स बनाते हैं साल के। और नाइन्थ पोजीशन पे बात करें तो वो बहुत सरप्राइजिंग है, वो है Transsion Holdings की। एग्जैक्टली मैं बात करें तो इस कंपनी के अंदर infinix, Itel और Tecno आते हैं। infinix इंडिया में देखो बजट के अंदर ठीक ठाक फोन निकाल रहा है, इसलिए वो यहाँ पे सर्वाइव कर रहा है और लोग उसके फोन लिटरली खरीद रहे हैं। Tecno के बारे में बात करें वो भी बजट में चलता है ऑफलाइन के अंदर। ऊपर से globally देखा जाए तो Transsion Holdings के जो फोन है ये अफ्रीकन मार्केट में बहुत पॉपुलर है, लगभग सेकंड बिगेस्ट ब्रांड बन के बैठे हुए वो लोग वहां पे। कई सारी डेवलपिंग कंट्रीज के अंदर बहुत तेजी से यहाँ पे ग्रो कर रहे हैं क्योंकि ये अपने बजट और अफोर्डेबल सीरीज के फोन्स निकालने के लिए फेमस है। infinix और Tecno थोड़ा सा इनोवेशन वाले डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, जैसे कि Tecno एक फोल्डिंग फोन को यहाँ पे बना रहा है तो infinix वाले 180 वॉट की चार्जिंग, कर्व डिस्प्ले, ये सब चीजें यहाँ पे लेके आ गए। हालांकि मैं ये बोलूंगा कि अभी भी इनको अपने सॉफ्टवेयर के अंदर काम करने की जरूरत है, लेकिन फिर भी ग्लोबल मार्केट के अंदर इनके फोन्स यहाँ पे चल रहे हैं। और बात किया तो लगभग टू परसेंट का market share और थर्टी मिलियन फोन ये तीनों ब्रांड्स मिलकर शिप करते हैं। लेकिन प्रॉब्लम यह कि अभी भी बजट से इनको एसोसिएट करके रखा जाता है, बजट वाला जो बैरियर होता है वो तोड़ के यहाँ पे आगे बढ़े। ये कहानी है Transsion Holdings की। और टेंथ पोजीशन यहाँ पर जो कंपनी है वो है Honor. अब Honor देखा जाए तो उसको huawei के साथ एसोसिएट किया जाता था, लेकिन एग्जैक्टली में क्या हुआ कि huawei ने Honor को अलग कर दिया और उसके जो स्टेक्स थे वो किसी और को बेच दिए। लेकिन अभी भी Honor एक चाइनीज कंपनी है, चाइना के अंदर मेनली यहाँ पे काम करती है। Honor अभी भी कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली huawei से कनेक्टेड और huawei की टेक्नोलॉजीज को यहाँ पे यूज करती है। इंडिया में इसकी प्रेजेंस बिल्कुल ही जीरो है Honor की। चाइनीज मार्केट के अंदर कुछ फोन्स निकाल रहे हैं, इवन यूरोपियन मार्केट को भी फोकस कर रखा है और लगभग एक से दो परसेंट के बीच का इनके पास market share है। इनके ऊपर जो अब टैग लग गया है ना जो चाइनीज वाला, उस कारण से globally यहाँ पे एक्सपेंड नहीं कर पा रहे। ये एक लिस्ट थी दुनिया की टॉप टेन कंपनीज की। हालांकि लिस्ट और भी बड़ी हो सकती थी, Nokia के बारे में बात कर सकते थे। हाल फिलहाल जो Nokia की पेरेंट कंपनी एचएमडी ग्लोबल, वो यहाँ पे ठीक ठाक फोन बना नहीं रही है। और अगर आप लोग सोच रहे हो कि Nothing जैसी कंपनी नहीं है तो Nothing का जो market share होगा ना वो point one percent, point two percent इतना ही होगा यहाँ पे, क्योंकि इससे ज्यादा Nothing का कोई इंपैक्ट नहीं था अभी तक। हो सकता है फ्यूचर में चीजें यहाँ पे बदल जाए। बाय the way इस लिस्ट में से कौन से फोन को यहाँ पे आप प्रेफर करते हो नहीं करते, ये बात नीचे कमेंट में बता सकते हो। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.